बागेश्वर धाम के सरकार pandit dhirendra krishna shastri सोमवार यानी कि पंद्रह मई को दिव्य दरबार लगाने वाले थे, लेकिन यह कैंसिल हो सकता है। इसका कारण है कथा में बहुत ज्यादा लोगों की संख्या में भीड़ इकट्ठा हो गई है। रविवार यानी कि चौदह मई को कथा के अंत में खुद बाबा बागेश्वर ने कहा है कि गर्मी के कारण आज भी बहुत ज्यादा सफोकेशन हो रहा है, सांस लेने में दिक्कतें हो रही हैं। dhirendra krishna shastri ने कहा है कि रोड जाम हो गया है, तीनों पंडाल में लोगों की भीड़ जुटी है। कल यानी कि सोमवार के लगने वाले दिव्य दरबार को लेकर कहा कि अगर ज्यादा लोग रहेंगे तो विराम रहेगा। इसके बारे में कल यानी कि सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर वो जानकारी देंगे। कल जरूरी लगा तो दरबार नहीं लगाएंगे, सामूहिक अर्जी लगा लिया जाएगा क्योंकि बहुत ज्यादा भीड़ हो गई है। आप लोगों से प्रार्थना है कि अब किसी को लेकर मत आए। जो भी ट्रेन के टिकट कराकर पटना आ रहे हैं वह लौट जाए, वापस हो जाए। हालांकि कथा सत्रह मई तक चलती रहेगी। कथा के दूसरे दिन dhirendra shastri ने कहा है कि अपार भीड़ हो गई है, पागल ही पागल आ गए हैं, लगभग दस लाख लोग आ गए हैं। हमें अंदेशा हो रहा है कि कई लोगों की सांस रुक जाएगी। मन में ऐसा लग रहा है एक या दो लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही। कथा वही है जिसमें दिक्कत ना हो। बिहार के जितने लोग हैं वो घर से ही कथा सुने, सोशल मीडिया के माध्यम से सुने, कथा पंडाल में नहीं आना है। मैं आप सबका उपकार कभी नहीं भूलूंगा। बागेश्वर सरकार ने कहा है कि किसी प्रकार की कोई अप्रिय घटना ना घट जाए, किसी को हानि ना हो जाए, यही संकल्प है। कथा से हानि नहीं होनी चाहिए। हमें भीड़ बुलाने के लिए कथा नहीं करनी है, हमें बिहार के कल्याण के लिए कथा करनी है। हमारी हाथ जोड़कर आप सभी से प्रार्थना है, हमारी बात मानोगे ना आप? dhirendra shastri ने मंच से कहा है कि जो सनातनियों की एकता हुई वह उसे कभी नहीं भूलेंगे। dhirendra shastri ने मंच से कहा कि जो सनातनियों की एकता हुई वह उसे कभी नहीं भूलेंगे। उन्होंने साथ ही प्रार्थना की है कि आज हमारी बात मान लो, कल कम मात्रा में आना। दिव्य दरबार का समय दोपहर का है। इस पर बाबा ने कहा कि मुझे लगता है कि दरबार को विराम रखना चाहिए। सोमवार को अगर लगेगा तो वह पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देंगे। साथ ही कहा कि उनके मन में अनहोनी की आशंका है, कोई अप्रिय घटना न घट जाए। बता दें कि बाबा बागेश्वर राजधानी पटना में आ चुके हैं और राजधानी पटना के नौबतपुर के तरेतपाली मठ में उनका भव्य आयोजन चल रहा है और इस सिलसिले में तेरह से सत्रह मई तक हनुमान कथा वो सुनाने वाले हैं और सुना रहे हैं, प्रवचन भी कर रहे हैं। और इसी बीच जो आज ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई है वो ये है कि कल हो सकता है कि बाबा का दरबार नहीं लगे, कल का प्रोग्राम जो है वो कैंसिल हो सकता है। और इसका मात्र एक ही कारण है, कथा में बहुत ज़्यादा संख्या में लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी है और इसको लेकर जो Bageshwar-dham-Sarkar के बाबा हैं pandit dhirendra krishna shastri, उन्होंने खुद ही रिक्वेस्ट की है, सभी लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना की है कि कम से कम संख्या में आइए, घर पर टीवी पर ही बैठकर प्रवचन सुन लीजिए। इस तरीके से dhirendra shastri ने लगातार हाथ जोड़कर लोगों से प्रार्थना की है और कहा है कि जैसा लगेगा कल सुबह मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आप सभी को इसकी जानकारी जरूर दूंगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि हमारी बात मान लो, कल कम मात्रा में आना।